Hello everyone, good morning. कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका Knowledge 365 पर। मैं आपका जीएस मेंटर ज्ञान प्रकाश झा आपके सामने हाजिर हूँ Static GK का पार्ट 11 लेकर। तो जितने भी बच्चे देख रहे हैं सभी बच्चे एक बार जुड़ जाएंगे, वीडियो को आप लोग शेयर कर देंगे, लाइक कर देंगे। फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को और देखते हैं आज के महत्वपूर्ण फैक्ट को। तो सभी बच्चे जल्दी से वीडियो को शेयर कर दें और लाइक कर दें, then will start the session of today. दोस्तों ये Knowledge 365 जो है, this is one stop source for latest current affairs and general awareness. यहाँ पर आप Current Affairs और General Awareness का प्रिपरेशन कर सकते हैं for SSC, bank, defence and railway exams. यानी यहाँ पर आप एसएससी, बैंक, डिफेंस और रेलवे एग्जाम के अंदर जो General Awareness का जो पार्ट पूछा जाता है उसके प्रिपरेशन यहाँ पर आप कर सकते हैं। ठीक है, बात करता है दोस्तों, तो याद रखिएगा आप साथ ही Knowledge 365 के साथ इन सभी चैनल्स को भी सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आपको यहाँ पर 10 मिनट के बहुत ही बेहतरीन videos मिल जाएँ। आप दोस्तों हमारे अनअकैडमी के ऐप पर फॉलो भी कर लेंगे ताकि मेरी क्लासेस आपको मिलेगी एट 3 PM। ठीक है, कहाँ पर? अनअकैडमी के ऐप पर। ठीक है, तो आप हमारे अनअकैडमी के ऐप पर फॉलो भी कर लेंगे ताकि आपको स्पेशल क्लासेस का नोटिफिकेशन मिल जाए। दोस्तों आप हमारे प्लस कोर्स से भी जुड़ सकते हैं जिसमें आपको डेली live classes मिलती हैं, लाइव टेस्ट एंड क्विजेज मिलते हैं, डिफरेंट एग्जाम के लिए स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिलता है और इन सभी का आपको Unlimited Access भी मिलता है। इसके लिए आपको करना क्या होता है, अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म पर रजिस्टर करना होता है, जिसके लिए आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना है। उसके बाद आपको अपना गोल एसएससी या रेलवे एग्जाम जो भी आपका एग्जाम हो उसे सेलेक्ट करना है। फिर आपको गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक करना है। तो आपके पास ये सारे ऑप्शंस होते हैं जिसमें आप या तो 12 या 24 मंथ कोई भी आप एक ऑप्ट कर सकते हैं। उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद आपके पास ये सारे ऑप्शंस होते हैं। इसमें से आप या तो 12 या 24 मंथ सेलेक्ट करेंगे। फिर आप ये कोड लगाएंगे। इस कोड को लगाने पर आपको 10% का डिस्काउंट मिलता है। फिर आप पेमेंट करेंगे। पेमेंट करने के बाद आप अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन का बेनिफिट ले सकते हैं। और याद रखेंगे अगर आप 6, 12 और 24 मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपके पास नो कॉस्ट ईएमआई का ऑप्शन भी अवेलेबल होता है, यानी कि आप विदाउट इंटरेस्ट आप इसे क्या कर सकते हैं, मंथली भी पे कर सकते हैं। ठीक है, तो सभी बच्चे जुड़ गए हैं। गुड मॉर्निंग देबू गोस्वामी जी, निधि सिन्हा जी, सैंडी जी, राशिद अंसारी जी, आदेश जी, शर्मिष्ठा जी, पूनम जी, बहुत बढ़िया, नज़र अहमद जी, सरस्वती मिश्रा जी, गौतम मौर्य जी, रोहित कुमार सिक्का जी। चलिए सभी छात्र जुड़ चुके हैं तो हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के क्लास के अंदर जो हमारे पास हम लोग जो देखने वाले हैं, आ, कई सारी चीज़ों को इंपॉर्टेंट लेक्स देखेंगे, इंपॉर्टेंट ट्राइब्स ऑफ वर्ल्ड देखेंगे, है ना, इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म्स देखेंगे, किस प्लेयर में कितने, किस आ, मतलब खेल में कितने प्लेयर होते हैं, इसे भी हम लोग देखने वाले हैं। और भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिसकी हम लोग चर्चा करने वाले हैं। ठीक है, तो सभी बच्चे जुड़ गए हैं तो हम लोग चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। अभिषेक सिंह राजपूत जी, प्रशांत होत्री जी, गंभीर चौहान जी, रोहित जी, मुमताज़ आलम जी, नीरोज सरोज जी, नीरज सरोज जी, बहुत बढ़िया। Raveena Sharma ji, thank you. Sandy ji, thank you. चलिए तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। Good morning Raveena ji, Kumar Sonu Pal ji. Let's start the session of today. आज दोस्तों सबसे पहला जो है हमारा important falls of India. Important falls, यहाँ से दोस्तों देखिए जितने फॉल्स मैं यहाँ पर आ, जितने फॉल्स हैं यहाँ पर, है ना, ये सारे फॉल्स आपके टिप्स पर होने चाहिए, क्योंकि ये जितने भी फॉल्स हैं आपके एग्जाम में ये चीज़ पूछा जाता है, ठीक है ना। आपके एग्जाम में ये फॉल्स से सवाल बनते हैं, तो इसलिए आप इन सभी फॉल्स के बारे में याद रखिएगा। देखिए सबसे पहला जो फॉल है वो क्या है, सहस्त्रधारा फॉल। ये कहाँ पर है दोस्तों? देहरादून के पास स्थित है, यानी कहाँ पर है? उत्तराखंड में है, है ना। कहाँ पर है ये? उत्तराखंड में देहरादून के पास है, ठीक है। और देहरादून के बारे में जानते हैं आप लोग, ये जो देहरादून है ना, यहीं पर क्या है, फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है, ठीक है ना। क्या है यहाँ पर? फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है, एफआरआई है। और ये दोस्तों सहस्त्रधारा फॉल जो बना है ये कैसे? By liquidification of limestone rock, यानी जो चूना पत्थर है, चूना पत्थर के दोस्तों लिक्विडिफिकेशन से, यानी उसके लिक्विडिफिकेशन से, यानी उसका मतलब जो द्रवीकरण है उससे ये सहस्त्रधारा फॉल बना हुआ है। इस चीज को आपको याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला दोस्तों जो फॉल है हमारा एलिफेंटा फॉल, ध्यान से समझिएगा। एलिफेंटा फॉल की बात करते हैं दोस्तों तो ये कहाँ पर? सेलोंग में स्थित है। सेलोंग वही दोस्तों मेघालय की जो राजधानी है। और मेघालय में आप लोग जानते हैं दोस्तों एक पौधा होता है नेपेंथिस, जो कीटभक्षी पौधा होता है, या जिसे हम लोग पिचर प्लांट भी कहते हैं। और मेघालय की बात करते हैं तो यहीं पर नौकरेक भी है दोस्तों। चूंकि ये एलिफेंट के ऐसा दिखता है इसलिए इसे एलिफेंटा वाटरफॉल नाम दे दिया गया। किसके द्वारा? ब्रिटिशर्स के द्वारा। इस चीज को आपको याद रखना है। एलिफेंटा फॉल कहां पर है? This is in Meghalaya, ठीक है। अगले मुद्दे की तरफ चलते हैं। अगला जो है हमारा चुलिया फॉल। चूलिया फॉल जो है दोस्तों ये कहां पर है? कोटा में है। किस नदी के ऊपर है? चंबल नदी के ऊपर। और चंबल के बारे में याद रखिएगा दोस्तों, ये चंबल जो है सबसे ज्यादा सॉइल इरोजन यानी मृदा अपरदन करने वाली नदी कौन सी है? चंबल, जो कि किसकी सहायक नदी है? आप लोग जानते हैं यमुना की। कैन, बेतवा और चंबल, ये तीन जो नदियां हैं वो दोस्तों किसकी, याद रखिएगा यमुना की सहायक नदी है, जबकि यमुना खुद किसकी सहायक नदी है? वो गंगा की सहायक नदी है। इस चीज को आपको याद रखना है। अगला दोस्तों जो फॉल है बहुत ही खूबसूरत फॉल है ये, है ना, याद रखिएगा धुआंधार फॉल। ये दोस्तों कहां पर है? तो याद रखिएगा ये है जबलपुर मध्य प्रदेश में। कहां पर है ये? जबलपुर मध्य प्रदेश में। और किस नदी के ऊपर है? नर्मदा नदी के ऊपर है। इस चीज को याद रखना बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। धुआंधार जलप्रपात ये कहां पर है? It is in MP. और किस नदी के ऊपर है दोस्तों? नर्मदा नदी के ऊपर है। इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है।
सेशन को सभी बच्चे शेयर भी करते रहें, आप लोग जितने भी बच्चे हैं सभी बच्चे सेशन को लाइक भी करते रहिए, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों, इसके बाद चलते हैं अगले मुद्दे पर, अगले फॉल के ऊपर। तो दोस्तों अगला है रजरप्पा फॉल। रजरप्पा फॉल की जब बात करते हैं दोस्तों, याद रखिएगा ये दामोदर और भैरवी नदी है ना, ये इसे मतलब लोकल उसमें भेरा नदी कहा जाता है। दामोदर और भैरवी नदी जहां पर दोस्तों मिलती है उस जगह पर दोस्तों याद रखिएगा रजरप्पा फॉल बनता है। और दोस्तों ये कहां पर है? रामगढ़ झारखंड में। और इस रजरप्पा नामक स्थान पर दोस्तों एक टेम्पल भी है, रजरप्पा देवी है ना, इनका टेम्पल भी है जो काफी प्रसिद्ध है झारखंड के अंदर। आपको इस चीज को भी याद रखना है, ठीक है। तो रजरप्पा फॉल कौन कौन नदियां मिलकर दामोदर और भैरवी नदी के मिलने से बनता है, इस चीज को याद रखना। ये कहां पर है? इट इज इन झारखंड, ठीक है। बहुत अच्छे, चलिए बहुत बढ़िया। बिल्कुल नर्मदा का ओरिजिन जो है अमरकंटक में है, देबू गोस्वामी जो नर्मदा नदी पर डैम भी है, सरदार सरोवर डैम, आप लोग जानते हैं नर्मदा। और ये जो तापी, ये दोनों नदियां किधर से किधर बहती है? तो पूरब से, मतलब किधर बहती है, ये पश्चिम की तरफ बहती है। और कहाँ जाकर मिल जाती है ये याद रखिएगा पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है और जाकर किसमें, अरब सागर में मिलती है। अगला है दोस्तों हुंडरू फॉल। कई बार आप लोगों को बता भी चुका हूं ये किस नदी के ऊपर, it is on Swarnarekha नदी एट रांची, यानी झारखंड में रांची के पास है। ये कौन सा हुंडरू जलप्रपात जो किस नदी के ऊपर है, स्वर्ण रेखा नदी के ऊपर है। इस चीज को याद रखना है। निधि सिन्हा जी, फिर तो आप गई होंगी रजरप्पा फॉल, हाँ बताइए, है ना। चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों इसके बाद है जोरांडा फॉल। जोरांडा फॉल की बात करते हैं तो याद रखिएगा ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कहां पर है दोस्तों? Simlipal national park of Mayurbhanj district of Odisha. Odisha के अंदर दोस्तों एक डिस्ट्रिक्ट है मयूरभंज और वहीं पर है दोस्तों सिमलीपाल नेशनल पार्क। और उसी सिमलीपाल नेशनल पार्क में कौन सा फॉल है? जोरांडा फॉल है। इस चीज को आपको याद रखना है। क्लियर है पॉइंट, समझ में आ गया, ठीक है। इसके बाद की बात करते हैं दोस्तों, अगला जो है फॉल है जिसका नाम है दुदुमा, डुडुमा फॉल। ये दोस्तों किस नदी के ऊपर है? मचकुंड रिवर पर। कहां पर? तो दोस्तों ये कोरापुट डिस्ट्रिक्ट है उड़ीसा के अंदर, वहां पर है कौन सा फॉल? डुडुमा फॉल। इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। <clears throat> क्लियर है यहां तक? गुड मॉर्निंग काजू जी, बहुत बढ़िया। यहां तक किसी को कोई समस्या, दुविधा, परेशानी है तो आप लोग पूछेंगे और सेशन को आप सभी छात्र शेयर और लाइक भी करते रहेंगे, ठीक है।
अच्छा, जोड़ांडा मेला भी लगता है यहाँ पे, बहुत बढ़िया फुको जी, आप उड़ीसा से ही है ना आई थिंक। चलिए बात करते हैं इसके आगे, अगले सवाल की तरफ चलते हैं, अगले मुद्दे की तरफ चलते हैं। अगला है दोस्तों कपिल धारा फॉल, बहुत इंपॉर्टेंट फॉल है ना। कौन सा फॉल? कपिल धारा फॉल। ये दोस्तों कहां पर है? तो याद रखिएगा ये भी अमरकंटक डिस्ट्रिक्ट है एमपी में, वहां पर है, ठीक है। ये दोस्तों मतलब नर्मदा कुंड है, वहां से लगभग छह किलोमीटर की दूरी पर है कपिल धारा फॉल। इस चीज को भी आपको याद रखना है। अगला है दोस्तों येना फॉल। येना फॉल जो है ये कहां पर है? महाबलेश्वर में है। कहां पर? महाराष्ट्र में, महाबलेश्वर में स्थित है। कौन सा फॉल? येना फॉल। ये फॉल जो देख रहे हैं दोस्तों दूध सागर फॉल, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। ये कहां पर है? तो यह मांडवी नदी के ऊपर है। कहां पर? गोवा में मांडवी नदी पर स्थित है दूध सागर फॉल। जब आप ट्रेन से जाते हैं तो आपको दूध सागर फॉल बाकायदा दिखता है, है ना। ट्रेन से जब आप गोवा जाते हैं तो आपको बाकायदा दूध सागर फॉल क्या होगा, दिखता भी है। अगला है दोस्तों याद रखिएगा गोक, गोकक फॉल। गोकक फॉल जो है दोस्तों एक हॉर्स शू, ठीक है ना, यानी कि घोड़े के मतलब जो पैर के आकार का ये मतलब वाटरफॉल है। ये कहां पर है दोस्तों? बेलगाम डिस्ट्रिक्ट है कर्नाटका में। कर्नाटका में किस रिवर पर है? गोकक रिवर पर है। इस चीज को भी आपको याद रखना है। क्लियर है? अच्छा, आपने कोई फॉल ही नहीं देखा, ओके। चलिए हम लोग बात करते हैं दोस्तों इसके आगे चलते हैं अगले फॉल के ऊपर। नेक्स्ट जो है दोस्तों मेकेदातु, मेकेदातु फॉल है ना, याद रखिएगा मेकेदातु फॉल जो है ये कहां पर है दोस्तों? कावेरी नदी के ऊपर है। कहां पर? बेंगलुरु कर्नाटका में। अगला फॉल जो है दोस्तों this fall is very very important है ना, very very important, Jog fall या गुरसप्पा फॉल, या इसे दोस्तों महात्मा गांधी फॉल भी कहते हैं। इसे ही क्या कहा जाता है? महात्मा गांधी फॉल। ये याद रखिएगा किस नदी के ऊपर है? एट द रिवर शरावती, है ना। ये कहां पर है? कर्नाटका में, नॉट महाराष्ट्र, है ना, कर्नाटका में है। कौन सा? जोग फॉल, गुरसप्पा फॉल कहां पर है ये? कर्नाटक के बॉर्डर पर स्थित है। इस चीज को आपको याद रखना है। अगला है दोस्तों शिव समुद्रम फॉल। शिव समुद्रम फॉल जो है दोस्तों और शिव समुद्रम परियोजना दोनों ही दोस्तों किस नदी पर है? कावेरी नदी पर है। कहां पर? याद रखिएगा कर्नाटक में है, है ना, कर्नाटक में। अगला है होगेनकल फॉल। होगेनकल फॉल ये जो है दोस्तों ये किस नदी पर है? कावेरी नदी पर है। कहां पर? इन तमिलनाडु, इन तमिलनाडु, ठीक है। अगला है पाइकारा फॉल, ये किस नदी के ऊपर है? पाइकारा नदी के ऊपर है, नीलगिरी हिल्स पर। कहां पर? ऊटी में है। इस चीज को भी आपको याद रखना है। इसके आगे की बात करते हैं तो अगला है दोस्तों वाटापराई फॉल ये कहाँ पर है दोस्तों? पालनी नेशनल पार्क में, रिवर पजायर पे है। कहाँ पर? कन्याकुमारी में। ये कहाँ पर? तमिलनाडु में। सूचीपारा फॉल, सूचीपारा फॉल ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये कहाँ पर है? वायनाड डिस्ट्रिक्ट है। कहाँ पर? केरला में। केरला के वायनाड डिस्ट्रिक्ट में है ये सूचीपारा फॉल। अगला है मीनमुट्टी, मीनमट्टी फॉल ये दोस्तों कहाँ पर है? मीनमट्टी का मतलब होता है वेयर फिशेस आर ब्लॉक्ड, जहां पर फिश जो है क्या हो जाता है? ब्लॉक हो जाता है। और ये कहाँ पर है दोस्तों? ये है केरला में, ठीक है। अगला है वजाचल, वजाचल फॉल ये कहाँ पर है दोस्तों? ये भी है केरला में। किस नदी पर? चालाकुड्डी नदी पर, ठीक है ना। क्लियर है यहाँ तक? तो ये सभी इंपॉर्टेंट लेक्स हैं जहां से आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं। एक लेक है दोस्तों, याद रखिए, एक मतलब इंपॉर्टेंट फॉल्स हैं जहां से आपसे सवाल बन सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों यहां पर दो फॉल के बारे में आपको और याद रखना है। एक तो आपको याद रखना है चित्रकूट फॉल, है ना, चित्रकूट फॉल ये कहां पर है दोस्तों? छत्तीसगढ़ में है। और इस चित्रकूट फॉल को दोस्तों क्या कहते हैं? भारत का नियाग्रा फॉल कहा जाता है, है ना। क्या कहा जाता है इसे? भारत का नियाग्रा फॉल कहा जाता है, ठीक है। क्योंकि ये भारत का दोस्तों सबसे मतलब सुंदर, भारत का सबसे सुंदर वाटरफॉल है, इस चीज को आपको याद रखना है। और एक है दोस्तों याद रखिएगा कुंचिकल, कुंचिकल के बारे में याद रखिएगा दोस्तों, जो कुंचिकल फॉल है, next fall, this is very very important. जब हम लोग कुंचिकल फॉल की बात करते हैं, याद रखिएगा ये दोस्तों कर्नाटक में है। किस नदी के ऊपर है? इन कर्नाटक, तो याद रखिएगा it is on Varahi river, है ना, वाराही रिवर। और दोस्तों ये जो है याद रखिएगा India का सबसे हाईएस्ट, India का सबसे हाईएस्ट वाटरफॉल है, जिसकी दोस्तों ऊंचाई जो है 455 मीटर है। इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। Kunchikal fall is the highest waterfall in India. ये कर्नाटक के शिमोगा डिस्ट्रिक्ट में है। कर्नाटक के किस डिस्ट्रिक्ट में है? शिमोगा डिस्ट्रिक्ट में है, है ना। किस नदी पर है? वाराही नदी पर है। और इसकी जो ऊंचाई है दोस्तों वो कितनी है? 455 मीटर, 455 मीटर है। इस चीज़ को आपको याद रखना है, ठीक है। या फिर 1493 फीट भी कह सकते हैं, है ना, या फिर 1493 फीट, है ना। फीट में भी हो सकता है आपसे पूछ दे कभी, हो सकता है आपसे मीटर में पूछ दे, तो आपको इस चीज़ को याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये भी यहाँ से भी आपका सवाल पूछा जा सकता है, ठीक है ना। चलिए यहां तक आ गया समझ में? अगले मुद्दे पर चलें, मूव करें नेक्स्ट पॉइंट पर। चलिए अब हम लोग बात करेंगे दोस्तों इसके बाद इंपॉर्टेंट ट्राइब्स ऑफ वर्ल्ड। जितने भी मैं बताऊंगा उतने आपको याद रखने हैं, क्योंकि वहां से आपको प्रश्न पूछे जाएंगे। यहां तक किसी को भी कोई समस्या, जितने भी मैंने यहां पर आपको बताए हैं इतने ही आपको याद रखना है, इससे ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत नहीं है। जितना बताया इसे आप याद रखेंगे, आपका जो फॉल से रिलेटेड सवाल आपका नहीं छूटेगा। ठीक है, ये क्लास नौ बजे स्टार्ट होती है, है ना, सुबह नौ से दस बजे तक ये क्लास होती है आपकी। चलिए नेक्स्ट उस पर चलते हैं। अगला है पहले number of players in different sports team, यानी कि अलग अलग स्पोर्ट्स टीम में नंबर ऑफ प्लेयर्स कितने होते हैं। यहां से भी देखिए, खास करके जो रेलवे के जो एग्जाम होते हैं ना, उसमें आपका सवाल पूछा जाता है। हाँ, इतने ही बहुत हैं, बात तो सही है, है ना। हाँ, लेकिन इस थर्टी अगर जितने भी मैंने बता दिए ना, इससे ज़्यादा आपको कोई भी वाटरफॉल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो कई सारे वाटरफॉल हैं India के अंदर, है ना। India में ऐसा नहीं है कि मतलब काफ़ी खूबसूरत खूबसूरत जगह हैं घूमने के लिए, है ना। अभी तारिक आजम जी कम से कम चार पाँच तीन चार क्लास तो कम से कम और होगी, है ना, तीन चार क्लास कम से कम अभी और होगी। जब हम लोग बात करते हैं दोस्तों गेम, तो क्रिकेट में दोस्तों एक टीम में एक टीम में कितने प्लेयर होते हैं ये आपसे पूछा जा रहा है, यहाँ बत, मतलब बताया गया है। क्रिकेट में दोस्तों एक टीम में इलेवन प्लेयर होते हैं और क्रिकेट से रिलेटेड ट्रॉफी आप लोग जानते हैं, सी के नायडू ट्रॉफी, ईरानी ट्रॉफी, है ना, देवधर ट्रॉफी, दलीप ट्रॉफी, है ना, ये सारे जो ट्रॉफीज हैं वो किससे संबंधित हैं दोस्तों, क्रिकेट से संबंधित हैं। फुटबॉल की जब बात करते हैं दोस्तों तो आपका डूरंड कप, है ना, सीजर कप, है ना, ये सारे जो आपके कप हैं वो किससे हैं, फुटबॉल से संबंधित हैं। और फुटबॉल की टीम में भी दोस्तों कितना आपका ग्यारह प्लेयर होता है। सेम उसी तरह हॉकी की बात करें, Sultan Azlan Shah cup, Aga Khan cup, है ना, इसमें दोस्तों कितना याद रखिएगा, इसमें भी कितने ग्यारह ग्यारह प्लेयर होते हैं। ठीक है, तो ये तीन तो आपको याद रखना ही रखना है। ठीक है, ये तीन तो आपको याद रखना ही रखना है। यहाँ से तो आपके सवाल मतलब बन भी सकते हैं, नहीं भी बन सकते हैं, लेकिन इसके बाद वाले जो है ना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे बास्केटबॉल है, आपको ये याद रखना है, इसमें पांच प्लेयर होते हैं। बेसबॉल है, इसमें कितने नाइन प्लेयर होते हैं। रग्बी, रग्बी फुटबॉल जो होता है इसके अंदर कितने, एक टीम में फिफ्टीन प्लेयर्स होते हैं। पोलो की जब बात करते हैं दोस्तों इसके अंदर चार प्लेयर होते हैं, है ना, जिसे हम लोग चौगान भी कहते हैं, जो खेलते हुए किसकी कहानी खत्म हो गई थी आप लोग जानते हैं, किसकी कहानी खत्म हुई थी, कुतुबुद्दीन ऐबक की। ठीक है, हम लोग जब बात करते हैं दोस्तों वाटर पोलो, वाटर पोलो में कितने प्लेयर होते हैं? इसमें सात प्लेयर होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आपसे प्रश्न पूछा जा चुका है। वॉलीबॉल कई बार प्रश्न पूछा जा चुका है, सिक्स प्लेयर होते हैं। कबड्डी कई बार यहां से भी सवाल पूछा जा चुका है, सात प्लेयर होते हैं। और कबड्डी दोस्तों कहाँ का? बांग्लादेश का क्या है? नेशनल गेम है, याद रखिएगा। लैक्रोसे ये दोस्तों याद रखिएगा एक गेम होता है, इसके अंदर कितना प्लेयर होता है? इसके अंदर ट्वेल्व प्लेयर होते हैं। हैंडबॉल, हैंडबॉल में दोस्तों कितने प्लेयर होते हैं? सात प्लेयर होते हैं। Kho kho, this is very very important, इसके अंदर कितने प्लेयर होते हैं? नाइन प्लेयर होते हैं। और सिपेक टकरा है ना, ये इसके अंदर दोस्तों कितने प्लेयर होते हैं? थ्री प्लेयर्स होते हैं। इस चीज को याद रखना है, खास करके यहाँ पर जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं यहाँ पर हैश का निशान लगा दे रहा हूं, ठीक है। ये सभी, ये सभी जो हैं दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपके डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में कई बार सवाल पूछा जा चुका है, ठीक है। तो ये हमारे मतलब क्या थे इंपॉर्टेंट, मतलब गेम्स के अंदर नंबर ऑफ प्लेयर्स कितने हैं ये आपको पता रखना है, ठीक है। अब इसके आगे चलें अगले मुद्दे पर, यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं हो तो मूव करें अगले पॉइंट पर। Thank you Nikhil Thakur ji, thank you so much, है ना। चलिए मूव करें अगले उस पर। बहुत बढ़िया, अगले उस पर चलते हैं दोस्तों। अगला है इंपॉर्टेंट ट्राइब्स ऑफ वर्ल्ड, विश्व की महत्वपूर्ण जनजातियां, ठीक है। यहां से जहां पर मैं हैशटैग लगाऊंगा समझिएगा वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको आपने याद रखना ही रखना है, ठीक है ना। चलिए, तो इंपॉर्टेंट लगभग बीस पच्चीस ट्राइब हैं जिसको आपको याद रखना है, मतलब बीस पच्चीस ट्राइब मतलब टोटल मैं बताऊंगा, जिसमें कि दस बारह ऐसे हैं जिसको कि आपको याद रखना ही रखना है, वहां से आपके सवाल बनेंगे ही बनेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं इंपॉर्टेंट ट्राइब्स ऑफ वर्ल्ड। तो ये दोस्तों सबसे पहला एटा है ना, ये कहां पर है? फिलीपींस में, इतना इंपॉर्टेंट याद रखना नहीं है इसको। एनु ये कहां पर पाया जाता है? जापान में। एल्यूट्स ये कहां पर मिलता है? अलास्का यूएसए में, ये आपको याद रखना। ये ऊपर वाले याद नहीं भी रखेंगे चलेगा, लेकिन ये जो है बेदुइन, ये दोस्तों आपको याद रखना ये कहां पर मिलता है? अरब में मिलता है, कहां पर? डेजर्ट रीजन में। बर्बर्स जो है याद रखिएगा ये कहां पर मिलता है आपका? नॉर्थ अफ्रीका में मिलता है, ठीक है। लेकिन इसे याद रखना आवश्यक नहीं है, याद रखना ये वाला आपको जरूरी है। बिंदीबू या फिर एबोरिगिन्स है ना, ये कहां पर मिलता है? ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट में मिलता है।
बारुया ये कहां पर मिलता है? पापुआ न्यू गिनिया में मिलता है। ये जो है दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है बुशमैन, इसे याद रखना आपको बहुत जरूरी है। ये कहां पर मिलता है? साउथ अफ्रीका में, खास करके ये कहां पर पाई जाती है? कालाहारी डेजर्ट में मिलती है। चुकची ये भी आपको याद रखना है, ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। ये कहां पर मिलता है? रसिया के उत्तरी भाग में मिलता है। एस्कीमो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये भी एस्कीमो कहां पर मिलती है आपको? नॉर्थ अमेरिका में मिलती है, ये भी आपको याद रखना है। फुलानी, इसे भी याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट है आपका। ये कहां पर मिलता है? ये आपका वेस्ट अफ्रीका में मिलता है। जितने मैं बता रहा हूं, जहां पर मैं हैशटैग लगा रहा हूं, इसको आपको याद रखना ही रखना है, क्योंकि यहां से आपके अलग-अलग परीक्षाओं के अंदर सवाल पूछे गए हैं। अगले उसकी तरफ चलते हैं दोस्तों, तो अगला है हौसा। हौसा की बात करते हैं तो ये नॉर्थ एंड वेस्ट अफ्रीका में मिलता है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। हॉटेनटॉट्स या खोई खोई है ना, ये खोई खोई जो है दोस्तों इसको याद रखना, ये कहां पर? साउथ, साउथ वेस्टर्न अफ्रीका में पाया जाता है, इस चीज को याद रखिएगा। इबैंस की बात करती है, ब्रुनई, मलेशिया, इंडोनेशिया में पाया जाता है, उतना जरूरी नहीं है ये। India ट्राइब्स ये दोस्तों अमेजन रेन फॉरेस्ट में मिलता है, कहां पर? ब्राजील में। जो अमेजन के जो दोस्तों फॉरेस्ट है उसे हम लोग लंग्स ऑफ अर्थ या पृथ्वी का फेफड़ा भी कहा जाता है, याद रखिएगा। इन इनुइट ये दोस्तों कहां पर? नॉर्थ अमेरिका में पाया जाता है। कैलमिक्स ये कहां पर? रसिया में पाया जाता है। कजाक ये कहां पर दोस्तों? सेंट्रल एशिया में। किर्गिज कहां पर? किर्गिस्तान में। कोरियक्स ये रशियन में, रसिया के मतलब पूर्वी क्षेत्र में पाया जाता है। लैप्स जो है दोस्तों ये कहां पर? नॉर्दर्न फिनलैंड में मिलता है। माओरिस ये कहां पर? न्यूजीलैंड में पाया जाता है। तो इसे आप याद रखेंगे, यहां से आपका सवाल पूछा जा सकता है। Masai, this is very very important, ये दोस्तों कहां पर मिलता है? केन्या में या तंजानिया में। ये मसाई और मॉरिस ये दोनों याद रखिएगा, ये दोनों आपके काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं इसके आगे अगले पार्ट की तरफ चलते हैं, जो अगला है ओरांग आसली। ये दोस्तों मलेशिया में पाया जाता है, पेनिनसुलर मलेशिया में। Pygmies very very important, pygmies कहां पर मिलता है दोस्तों? सेंट्रल अफ्रीका में, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रेड इंडियन ये भी दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है, ये कहां पर मिलता है? नॉर्थ अमेरिका में मिलता है, ठीक है। सेमोइड्स ये कहां पर? साइबेरियन रीजन में, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सेमांग्स मलाया पेनिनसुला में मिलता है, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। तोरेग नॉर्थ अफ्रीका में मिलता है, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है उतना। याकुत्स साउथ वेस्ट यूएसए में, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन ये जो लास्ट वन जो है आपका जुलू, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये कहाँ पर मिलता है? साउदर्न पार्ट ऑफ अफ्रीका यानी दक्षिण अफ्रीका में पाया जाता है। इस चीज़ को याद रखना है। जितने भी मैंने हैशटैग लगाए हैं, जितने भी उसमें, उसको आपको याद रखना बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि वहां से आपके एग्जाम में सवाल पूछे ही जाएंगे। खास करके Zulu, Masai, Pygmies, Red Indian, Bushman, है ना, ये सभी जो हैं आपको याद रखने जरूरी हैं। ठीक है, चलें इसके आगे अगले मुद्दे पर। यहां तक किसी को कोई समस्या, परेशानी, दुविधा है तो बताएंगे। और दोस्तों सेशन को आप लोग शेयर और लाइक भी करते रहेंगे, है ना। चलिए अब हम लोग बात करेंगे दोस्तों किसकी, important dance form of India, Bharat के महत्वपूर्ण जो डांस फॉर्म्स हैं, है ना, उसकी हम लोग चर्चा करेंगे। स्टेट वाइज जो डांस फॉर्म है, जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि इसे याद रखना है। आपको बहुत सारे डांस फॉर्म देखिए, बहुत सारे हैं, एक स्टेट में कम से कम छह सात प्रकार के डांस फॉर्म होते हैं, लेकिन जो जो मैं आपको बताऊंगा उसे आप मार्क कर लेंगे या उसे आप लिख लेंगे, वहां पर दोस्तों आपका प्रश्न जो है वहां से आपके जरूर बनेंगे। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। और India के ट्राइब्स भी मैं आपको बता दूंगा आगे, इंडियन ट्राइब्स के बारे में जो महत्वपूर्ण India के ट्राइब्स हैं उसकी भी हम लोग चर्चा करेंगे आगे चलेंगे तो। ठीक है, चलिए दोस्तों तो स्टार्ट करते हैं हम लोग डांस फॉर्म्स इन India. देखिए सबसे पहले तो ये जो डांस फॉर्म देख रहे हैं यहाँ पर, ये कैसे डांस है दोस्तों? क्लासिकल डांस है। क्लासिकल डांस का मतलब क्या होता है? जो आपके सांस्कृतिक नृत्य जो होते हैं, क्लासिकल डांस का मतलब उसे हिंदी में क्या कहते हैं हम लोग? हाँ, फोक डांस भी पूछा जाता है, क्लासिकल डांस भी पूछा जाता है रवि वर्गी जी। तो ये जो है आपके क्लासिकल डांस हैं। क्लासिकल डांस में याद रखिएगा सबसे पहला भरतनाट्यम कहाँ पर है? ये तमिलनाडु में। कथक जो है कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश या नॉर्दर्न India भी कह सकते हैं, नॉर्थ India भी कह सकते हैं, खास करके ये उत्तर प्रदेश में है। ठीक है, कुचिपुड़ी ये कहां पर है दोस्तों? आंध्र प्रदेश में। ये सभी कैसे डांस है? ये सभी आपके शास्त्रीय नृत्य, यस शास्त्रीय नृत्य हैं, बिल्कुल क्लासिकल डांस। ओडिसी जो है दोस्तों ये कहां पर है? ओडिशा में। कथकली ये कहां पर है दोस्तों? याद रखिएगा केरला में। सतरिया बहुत इंपॉर्टेंट, ये जितने भी डांस फॉर्म है ना सभी ही एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट हैं। सतरिया दोस्तों कहां पर है? याद रखिएगा ये आपका असम में है। मणिपुरी ये कहां पर है दोस्तों? मणिपुर में है। और मोहिनी अट्टम ये कहां पर है दोस्तों? केरला में। These are famous classical dance form of India, Bharat के महत्वपूर्ण शास्त्रीय नृत्य हैं ये। अब इसके आगे चलेंगे हम लोग, बात करेंगे किसकी? बिल्कुल Kathakali is of Kerala, Sattriya of Assam, Manipuri of Manipur and Mohiniyattam of Kerala. Okay, चलिए, नमस्कार देवेंद्र कुमार जी, बहुत अच्छे। अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों, इसके आगे चलते हैं। सेशन को आप लोग शेयर भी करते रहिएगा, सभी बच्चे लाइक भी करते रहेंगे, है ना। नेक्स्ट मुद्दे की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो अगला है, अब ये जितने भी डांसेस हैं, अब यहां पर क्या है, ये फोक डांसेस हैं, है ना। फोक डांस का मतलब क्या होता है दोस्तों? इसका मतलब होता है लोक नृत्य। क्या होता है इसका मतलब? लोक नृत्य होता है। अब लोक नृत्य की हम लोग बात करते हैं। आंध्र प्रदेश की जब बात करते हैं, यहां का लोक नृत्य, जहां जहां मैं बताऊंगा कि ये सब आपको याद रखना, बस उसी को याद रखने की जरूरत है। एक तो याद रखिएगा यहां पर कोलट्टम, है ना। दूसरा याद रखिए रखिएगा भामा काल्पम, भामा काल्पम। ये दोस्तों यहाँ का क्या है, दो महत्वपूर्ण फोक डांसेस हैं। बाकी भी जरूरत नहीं है बाकी को याद रखने का, क्योंकि यहां से आपके सवाल बनेंगे नहीं, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश की जब बात करते हैं दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश की बात करते हैं तो बोइया, चालो, वांचू, पासी कोंकी, पोनुंग और पोपिर, ये यहाँ के क्या हैं, महत्वपूर्ण डांस हैं, ठीक है। जहां पर आपको वांचू, ये जो है दोस्तों आपको याद रखने की जरूरत है, क्योंकि ये आपके एग्जाम में कई बार प्रश्न यहां से आपको पूछा जाता है, ठीक है। हम लोग बात करते हैं दोस्तों इसके बाद असम की। असम का याद रखिएगा, एक तो बिहू है, दूसरा बिछुआ, तीसरा नट पूजा, चौथा महारस, पांचवा कली गोपाल, छठा बगुरुम्बा, सातवां नागा डांस और यह है खेल गोपाल। लेकिन यहां पर आपको याद रखना है एक तो बिहू और दूसरा याद रखना है बिछुआ और तीसरा आपको याद रखना है नट पूजा, है ना। ये आपको याद रखने आवश्यक हैं, इससे ज्यादा आपको याद रखने की जरूरत यहां पर नहीं है। बिहार की बात करते हैं दोस्तों, तो यहां पर जाट जाटिन, है ना, बाखो बखाइन, पावरिया और यहां पर दोस्तों एक डांस होता है विदेशिया, है ना, विदेशिया। ये डांस भी यहां पर याद रखने की जरूरत है बिहार में, क्योंकि ये भी यहां का महत्वपूर्ण डांस है। इस चीज को आपको याद रखना है। क्लियर है? बहुत बढ़िया, बिल्कुल बगरुम्बा भी वेरी गुड, है ना, बागुरुम्बा भी याद रख लेंगे, ये भी आपका क्या है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्लियर है यहां तक? चलिए, यहां तक किसी को कोई परेशानी दुविधा है तो बताइए।
एक यहाँ का दोस्तों अरुणाचल प्रदेश का एक और डांस है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, बारदो चाम। बारदो चाम जो डांस है ये आपका अरुणाचल प्रदेश का है, इसे भी याद रखिएगा, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कई बार आपके एग्जाम में बारदो चाम नामक जो डांस है पूछा जा चुका है, ठीक है। अब आते हैं इसके आगे, छत्तीसगढ़ की बात करते हैं, ठीक है। जब छत्तीसगढ़ की बात करते हैं दोस्तों तो यहां पर गौरमारिया बहुत इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पंथी बहुत इंपॉर्टेंट, रौत नाचा बहुत इंपॉर्टेंट है ना, पंडवानी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, वेदामती इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, कपलिक उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन गौरमारिया, पांथी और राउत नाचा ये बहुत इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म है छत्तीसगढ़ के, इसे आपको याद रखना बहुत आवश्यक है क्योंकि यहां से आपके एग्जाम में काफी ज्यादा सवाल पूछे जाते हैं। आगे की बात करता है दोस्तों गुजरात। गुजरात में आते हैं, यहां पर गरबा इंपॉर्टेंट है, डांडिया रास बहुत इंपॉर्टेंट है, टिप्पानी जुड़ियम उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन भावाई ये आपका इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, इसको आपको याद रखने की जरूरत है। ये तीन आप याद रखेंगे गुजरात में। गोवा की बात करते हैं दोस्तों, यहां का जो सबसे फेमस डांस फॉर्म है वो कौन सा है? फुगदी। उसके बाद सिग्मो है ना, ठीक है, याद रखिएगा। कोली भी याद रखना है आपको, यहां से भी आपका सवाल पूछा जाता है, ठीक है। इसके बाद बाकी आप नहीं भी याद रखेंगे, एक जाग है ना, ये आप याद रख सकते हैं, है ना। ये चार याद रखिएगा गोवा में, यहां से आपके सवाल पूछे जाते हैं। Koli dance, Fugdi dance, Shigmo dance, Jagar dance, है ना, यहां से आपके सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है, ठीक है। यहां तक किसी को कोई समस्या, परेशानी, दुविधा है तो आप लोग बता सकते हैं। और सेशन को दोस्तों आप लोग शेयर भी करते रहें, सभी लोग लाइक भी करते रहिए, है ना। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं दोस्तों। अगला सवाल, अगला जो मतलब डांस फॉर्म है हरियाणा। हरियाणा की बात करते हैं दोस्तों तो यहां पर झूमर, झूमर है ना कि घूमर। घूमर कहां का है? राजस्थान का, जबकि झूमर कहां का है? हरियाणा का है। फाग ये भी इंपॉर्टेंट है, दाफ ये भी इंपॉर्टेंट है, लूर ये भी इंपॉर्टेंट है, गुग्गा ये भी इंपॉर्टेंट है और खोर ये भी इंपॉर्टेंट है। ये सभी डांस फॉर्म कहाँ के हैं दोस्तों? हरियाणा के हैं। इस चीज को आपको याद रखना। और हरियाणा में नेशनल पार्क कौन सा है तो याद रखिएगा एक है कलेसर, है ना, और दूसरा कौन सा है तो याद रखिएगा कलेसर के साथ साथ सुल्तानपुर नेशनल पार्क, ये कहां पर है? हरियाणा में, ठीक है। और गोरखपुर और कुम्हरिया न्यूक्लियर पावर प्लांट भी कहां पर है? हरियाणा में। हिमाचल प्रदेश की बात करता है दोस्तों तो यहां पर जो आपके डांस फॉर्म है धोड़ा, झाली, चरही, धमान, छपेली, महाशु और यहां पर दोस्तों एक डांस फॉर्म है याद रखिएगा नटी।
ये डांस फॉर्म कहाँ के हैं? हिमाचल प्रदेश के हैं, जिसमें कि आपको ये झोरा याद रखना है, है ना। ये आपको एक छपेली याद रख सकते हैं, है ना। ये एक्चुअली में उत्तराखंड में भी होता है, ठीक है। और आपको याद रखना है नटी, ये नृत्य याद रखिएगा कहाँ का है? हिमाचल प्रदेश का। जम्मू कश्मीर की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर राउफ, हिकट, मंदजास, कुड डांडी नाच, है ना। लेकिन यहां पर आपको राउफ याद रखना। और एक डांस फॉर्म होता है दोस्तों यहां पर दुमहल, कौन सा होता है? दुमहल, है ना। ये डांस फॉर्म याद रखना है कहां के हैं? ये जम्मू कश्मीर में है, ठीक है। झारखंड की बात करता है दोस्तों, तो झारखंड का जो डांस फॉर्म है कर्मा मुंडा, सबसे इंपॉर्टेंट। इसके बाद झूमर, इसके बाद फगुआ, इसके बाद जनानी झूमर, इसके बाद मर्दाना झूमर, है ना। यहां पर मतलब जनानी कहा जाता है औरतों को और मर्दाना कहा जाता है किसे? जेंट्स को, है ना। जो पुरुष होते हैं उनको मर्दाना और जो लेडीज होती, महिलाएं होती हैं उनको जनानी कहते हैं, ठीक है। तो जनानी झूमर, मर्दाना झूमर, कर्मा मुंडा यहाँ का इंपॉर्टेंट डांस है, फगुआ यहाँ का इंपॉर्टेंट डांस है, पैका ये भी आपका इंपॉर्टेंट डांस है, याद रखिएगा। कर्नाटक की बात करते हैं दोस्तों, तो कर्नाटक में एक तो यक्षगान, उसके बाद हुटारी, सुग्गी, लेकिन यहां पर दोस्तों याद रखिएगा ये कुनिथा, कुनिथा, यक्षगान और एक डांस है दोस्तों जिसका नाम है, याद रखिएगा, कारगम। ये तीन डांस फॉर्म आपको कर्नाटक से याद रखने हैं, है ना। कारगम, यक्षगान और कुनिथा, है ना। ये तीन डांस फॉर्म याद रखिएगा कर्नाटक से, जहां से आपके सवाल एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। क्लियर है पॉइंट? हाँ जी, पैका भी पूछा जाता है, बहुत बढ़िया, ठीक है। सेशन को दोस्तों सभी छात्र शेयर भी करते रहिए, जो नए छात्र हैं लाइक भी करते रहिए, है ना। चलिए हम लोग जब बात करते हैं दोस्तों केरला की, तो केरला के अंदर आप लोगों ने देखा कथकली है और मोहिनीअट्टम, वही दो इंपॉर्टेंट हैं जो कि आपसे ज्यादातर पूछा जाता है, ठीक है। बाकी आप लिख सकते हैं ओट्टम थुलाल, है ना, और कई कोटिकली पूछा नहीं जाएगा, बस मोहिनीअट्टम और आप कथकली ही याद रखिए केरला में। महाराष्ट्र की बात करता है दोस्तों, तो यहाँ के जो डांस फॉर्म है लावनी, नकाटा, कोली, लेजिम, गाफा, दही कला, ये डांस दोस्तों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दशावतार डांस ये भी आप याद रख सकते हैं, लेकिन लावनी, लेजिम और एक डांस है दोस्तों याद रखिएगा महाराष्ट्र का जिसे हम लोग बोलते हैं तमाशा, है ना, तमाशा। ये जो डांस है दोस्तों, ये सभी डांस जो है कहां पर महाराष्ट्र के महत्वपूर्ण है। मध्य प्रदेश का सबसे फेमस डांस फॉर्म जावड़ा, बहुत इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म जावड़ा, कई बार पूछा जाता है, है ना। इसके बाद दोस्तों याद रखिएगा मटकी है, आदा है, खड़ा नाच है, फिर उसके बाद फूलपति है, है ना, ग्रीदा है, है ना, उसके बाद सेला लारकी है, फिर शेला भदौनी है। लेकिन आपको यहां पर याद रखना मध्य प्रदेश में जावड़ा सबसे ज्यादा बार आपसे पूछा जाता है, ठीक है, जावड़ा डांस, ठीक है, बिल्कुल। चारकूला भी है, कहाँ का, एमपी का है चारकूला डांस, ये भी याद रखिएगा कहाँ का है, मध्य प्रदेश का, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है जो कि आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। इसके आगे चलते हैं, अगले मुद्दे पर चलते हैं। रूही शर्मा जी झारखंड के, मैंने तो बताया कर्मा मुंडा है ना, यहां पर याद रखिए एक तो कर्मा मुंडा है ना, दूसरा याद रखिएगा पैका, और तीसरा याद रखिएगा झूमर, और चौथा याद रखिएगा फागुआ। ये चार डांस जो है यहाँ के इंपॉर्टेंट है झारखंड के, ठीक है रूही जी। अगले उस पर चलते हैं, अगला जो डांस फॉर्म है याद रखिएगा मणिपुर। मणिपुर के अंदर याद रखिएगा दो चोलाम, डोल चोलाम बहुत इंपॉर्टेंट, थांगला बहुत इंपॉर्टेंट है ना, लय हरोबा बहुत इंपॉर्टेंट है ना, ये तीन जो है मणिपुर के बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। तीनों ही डांस बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। पुंग चोलाम को याद रखने की जरूरत उतनी नहीं है। लेकिन जब बात करता है दोस्तों मेघालय की, मेघालय में आपको याद रखना है जो आपका नोंगक्रेम और लाहो, ये दो डांस फॉर्म जो हैं मेघालय में आपको याद रखने की जरूरत है, ठीक है। बिल्कुल सबसे ज्यादा जो एस एस टी पॉपुलेशन है, S C S T population सबसे ज्यादा कहां पर है, एस टी पॉपुलेशन की बात करें तो एमपी में, ठीक है ना, नजर अहमद जी। क्लियर है, यहां तक सभी को समझ में आ रहा है दोस्तों? किसी को कोई समस्या तो नहीं है? समस्या नहीं है तो सेशन को आप शेयर और लाइक भी करते रहेंगे। अगला दोस्तों है मिजोरम। मिजोरम की बात करते हैं दोस्तों तो यहां पर एक फेस्टिवल होता है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, जिसे हम लोग बोलते हैं चापचार कुट। क्या बोलते हैं जिसे हम लोग चापचार कुट बोलते हैं, याद रखिएगा आपको। और मिजोरम में दोस्तों जो डांस फॉर्म है याद रखिएगा, मिजोरम में दोस्तों आपको याद रखना है यहां पर जो फेमस डांस फॉर्म है वो चेराव डांस है। चेराव डांस जो है ना एक्चुअली ये कैसा डांस है, बम्बू डांस है। इसके बाद दोस्तों याद रखिएगा खुआलम है ना, खुआलम डांस सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण आपका चेराव ही है, है ना। इसके बाद दोस्तों जंगतलम, ये याद रख सकते हैं तो यह रखिए, नहीं तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपको। बस मिजोरम में चेराव डांस याद रखिएगा, इतना आपके लिए काफी है। नागालैंड की जब बात करते हैं दोस्तों, जहां पर नागालैंड की जब बात करते हैं, ठीक है, तो यहां पर एक डांस है रंगमा, इंपॉर्टेंट है, जेलियांग इंपॉर्टेंट है, है ना, और बम्बू डांस ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी इस सभी को याद रखने की जरूरत नहीं है। ओडिशा की अगर बात करें तो याद रखिएगा यहाँ पर सवारी, घूमर, घूमरा, है ना, घूमरा डांस है यहाँ पर ये, पैनका और मोनारी, है ना, ये सभी डांस फॉर्म इसमें आप याद रखिएगा ओडिशा में। पंजाब की जब बात करता है दोस्तों, पंजाब में कौन कौन सा है? बांगड़ा, गिद्दा, डाफ, है ना, और इसके बाद भांड और इसके बाद धामन। ये डाफ, ये सभी इसमें भी आपको सभी याद रखना है। पंजाब में भी कोई भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। आगे आता है राजस्थान की जब बात करता है दोस्तों, राजस्थान में आपका घूमर है, चाकड़ी बहुत इंपॉर्टेंट, घूमर भी बहुत इंपॉर्टेंट है ना, झूलन लीला उतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये, है ना, झूमा ये इंपॉर्टेंट है, गानागोर ये भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन याद रखिएगा एक डांस फॉर्म है यहाँ पर कालबेलिया, ये भी क्या है दोस्तों, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। क्लियर है यहां तक? चलिए इसके आगे चलते हैं, अगले मुद्दे की तरफ चलेंगे। अगला जो डांस फॉर्म है दोस्तों, अगले डांस फॉर्म की अगर हम लोग बात करें, है ना, बिल्कुल कालबेलिया जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है राजस्थान में, है ना, very important dance form. Session को आप लोग शेयर भी करते रहिए, जो नए बच्चे जुड़ रहे हैं वो सेशन को लाइक भी करते रहें। अगले मुद्दे पर चलता है दोस्तों, अगला जो डांस फॉर्म है वो है सिक्किम। सिक्किम का सबसे फेमस डांस फॉर्म है चूपाट। चूपाट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एक याद रखिए, आपको बाकी याद रखने की जरूरत नहीं है ना, बाकी आप मेरे हिसाब से यहाँ पर और बाकी आपको जरूरत नहीं है। सिक्किम में बस आप एक डांस फॉर्म याद रखिए, कौन सा? चूपाट। तमिलनाडु की बात करता है दोस्तों तो याद रखिएगा यहाँ पर कुमी, कोलट्टम और कावड़ी बहुत इंपॉर्टेंट डांस है यहाँ पर। और इस तमिलनाडु के अंदर दोस्तों टोडा, है ना, और कोटा दो जनजाति भी पाई जाती है, याद रखिएगा, कोटा और टोडा कहां पर मिलती है? तमिलनाडु में। त्रिपुरा का जो दोस्तों डांस फॉर्म है बहुत इंपॉर्टेंट है, होजागिरी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, कई बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है। उत्तर प्रदेश की बात करें तो दोस्तों नौटंकी, रासलीला, कजरी, जोड़ा, चपेली, है ना, और याद रखिएगा दोस्तों यहाँ पर पीकॉक डांस या जिसे हम लोग मयूर नृत्य कहते हैं, पीकॉक डांस, ये भी कहाँ पर है दोस्तों? उत्तर प्रदेश का ही है। इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। सेशन को सभी बच्चे शेयर भी करते रहिए, लाइक भी करते रहिए, है ना। और उत्तराखंड की जब बात करता है दोस्तों तो यहाँ पर एक डांस गढ़वाली, उसके बाद कुमायूनी, फिर कजरी, फिर जोड़ा, फिर रासलीला, फिर इसके बाद चपेली, और दोस्तों याद रखिएगा यहाँ का एक डांस फॉर्म है जिसे हम लोग बोलते हैं छोलिया। छोलिया ये दोस्तों इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म थे हमारे देश के, ठीक है। अगर आप इतना याद रखते हैं तो आपको बाकी याद रखने की जरूरत नहीं है। इतना अगर आपने याद रख लिया तो it is more than enough, है ना, आपके एग्जामिनेशन। कोई भी आप एग्जाम दे लीजिए, one day, SSC, railway, NDA, CDS, कुछ भी, पीसीएस तक दे लीजिए, आपके इसके अलावे आपसे डांस फॉर्म नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। खास करके जितना मैंने आपको बताया है उसे याद रखने की जरूरत नहीं है, बाकी मतलब उतना आपको याद रखना है, बाकी को याद रखने की जरूरत नहीं है। एस के सिंह जी, क्या सवाल है आपका, बताइए। चलिए नेक्स्ट मुद्दे पर चलते हैं हम लोग। यहां तक किसी को कोई समस्या परेशानी है तो बताएंगे आप लोग, ठीक है। एस के सिंह जी, क्या आपका सवाल था? सुमित पाठक जी नमस्कार। चलिए आगे मुद्दे पर चलते हैं। मटकी डांस, अच्छा मटकी डांस याद रखिएगा, जो एमपी का जो मालवा क्षेत्र है ना, लिख लीजिएगा ये भी, मटकी, मटकी डांस जो है ये कहां पर होता है? एमपी के जो मालवा वाला जो रीजन है, मालवा रीजन जो है वहां पर आपका ये मटकी डांस होता है, है ना, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले मुद्दे पर चलते हैं, अगले मुद्दे की तरफ। नेक्स्ट है हमारा दोस्तों क्या है, हाँ अगला है important lakes of India. Important lakes in India, Bharat के अंदर जो महत्वपूर्ण लेक हैं, महत्वपूर्ण जो झील हैं, उन झीलों की अब बात करेंगे। जितने झील मैं यहाँ पर आपको बता दूं, इसके अलावे आपको कोई भी झील याद रखने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। नहीं आज टेस्ट नहीं है, ठीक है ना। याद रखिएगा ये भांड पत्थर है ना जो आप बोल रही हैं, आ, भांड पत्थर, ये भी जम्मू कश्मीर का एक फोक डांस है, है ना सरस्वती जी। जे एंड के का क्या है, ये एक फोक डांस है, आप इसे भी लिख लीजिएगा। भांड पत्थर ये जो आपका डांस है ये कहाँ का, जम्मू कश्मीर का एक फोक डांस है, ठीक है। सरस्वती जी इसे भी आप लिख लीजिएगा, ठीक है। तौकीर आलम जी, मैं इन्वायरमेंट और इकोलॉजी भी, जैसे ये Static GK होता है ना, उसके बाद इन्वायरमेंट इकोलॉजी जो है उसको मैं प्रयास करूंगा कि आपको करवा दूं। हाँ जी राजवीर जी, मैं डाल दूंगा, है ना। बट उसके अंदर ये जो पॉइंट्स मैं जो मार्क करता हूँ ना, वो पॉइंट आपके नहीं मिल पाते हैं, बस आपको पीपीटी फॉर्म में वो मिलता है, ठीक है ना, मतलब पीडीएफ फॉर्म में आपको मिल जाता है। ये जो मार्क किए हुए चीज़ होते हैं वो आपको नहीं मिल पाते हैं वहाँ पे, ठीक है। सेशन को आप लोग शेयर और लाइक भी करते रहिएगा, सभी छात्र जितने भी हैं, है ना। चलिए, आर्मी पब्लिक स्कूल के लिए ले, का ले लीजिए काजू जी, ठीक है। मैं इसके बाद सोच रहा हूँ ना कि जैसे हमारा Static GK फिनिश हो जाता है ना, तो फिर मैं Static GK बहुत ही, मतलब मैं सोच रहा हूँ कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज ले आऊँ, है ना, जिसमें कि लगभग नाम मात्र के 200 रहेंगे, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा सवाल आप लोगों को करवा दूँ, ऐसे जो कि मतलब यूनिक यूनिक जो क्वेश्चन होता है ना, उस तरह के क्वेश्चन को मैं सोच रहा हूँ करवा दूँ आप लोगों को, ठीक है। चलें आगे, चलिए अगले उस पर चलते हैं। अगला है हमारा इंपॉर्टेंट लेक्स इन India. तो यहां पर देखिए सबसे पहला वेम्बनाद लेक कहां पर है? केरला में। और ये क्या है दोस्तों? लॉन्गेस्ट लेक इन India, यानी ये भारत का सबसे लंबा लेक है, झील है, इस चीज को याद रखना है, ठीक है। और सेशन को आप शेयर भी करते रहिए। एस के सिंह जी देखिए, मैं ट्रिक पे ना क्योंकि विश्वास नहीं करता हूं, है ना, इसलिए मैं ट्रिक से नहीं पढ़ाना चाहता हूं, है ना। ट्रिक के लिए आपके पास कई सारे वो हैं, आप ट्रिक से पढ़ सकते हैं। मेरा तो सीधा सीधा मानना है कि आप जितना बार बार रिवाइज कीजिए, है ना, चीज़ों को, उतना ही अच्छा रहता है आपके लिए, ठीक है। चिल्का लेक की बात करें दोस्तों तो याद रखिएगा चिल्का लेक जो है ये कहां पर? उड़ीसा में है। दिस इज, ये जो आपका लार्जेस्ट लगून लेक है। कैसा लेक है ये? लार्जेस्ट लगून लेक है India का, चिल्का लेक। शिवाजी सागर लेक ये दोस्तों याद रखिएगा कहां पर है? महाराष्ट्र में है, है ना। इंदिरा सागर लेक ये दोस्तों कहां पर है? याद रखिएगा that is this is in Madhya Pradesh. Pangong lake बहुत इंपॉर्टेंट, आपसे प्रश्न यहां से पूछा जा सकता है, ये कहां पर है दोस्तों? लद्दाख में है। पुलिकट लेक ये कहां पर है? आंध्र प्रदेश में है। सरदार सरोवर लेक ये कहां पर है? गुजरात में है, है ना, और राजस्थान दोनों के मतलब बॉर्डर पर है ये सरदार सरोवर लेक। नागार्जुन सागर लेक ये कहां पर है दोस्तों? This is in Telangana. Loktak lake दोस्तों ये किधर है? मणिपुर में है। और लेक लोकटक लेक के बारे में याद रखिएगा दोस्तों, इस लेक में तैरता हुआ क्या है दोस्तों, एक नेशनल पार्क है जिसका नाम है केबुल लामजाओ नेशनल पार्क। क्या नाम है? Keibul Lamjao national park, floating, only floating national park of India, यानी कि वो एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है। इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। जब बात करता है दोस्तों वुलर लेक, ये सबसे बड़ा फ्रेश वाटर लेक है दोस्तों। ये कहां पर है? ये है जम्मू एंड कश्मीर में, largest fresh water lake of India, है ना, largest fresh water lake of India, याद रखिएगा, fresh water lake of India, ठीक है। इसके बाद की बात करते हैं दोस्तों तो अगला जो हमारा लेक है याद रखिएगा कोलेरू लेक, कहां पर है दोस्तों? ये भी है आपका आंध्र प्रदेश में। हाफलोंग लेक वेरी इंपॉर्टेंट, कहां पर है दोस्तों? ये असम में। दीपोर बील लेक ये कहां पर है दोस्तों? असम में। चांदुबी, चांदुबी लेक ये कहां पर है दोस्तों? याद रखिएगा असम में। कांवर लेक या कांवर झील बोलते हैं इसे, और कांवर झील में दोस्तों कांवर झील बर्ड सैंक्चुअरी भी है। ये कहां पर है दोस्तों? बिहार के बेगूसराय जिले में, है ना। इसके बाद दोस्तों याद रखिएगा हमीरसर लेक बहुत इंपॉर्टेंट, ये दोस्तों कहां पर है? This is in Gujarat. Kankaria lake ये दोस्तों अहमदाबाद के बीचों बीच स्थित है, गुजरात में, कहां पर? अहमदाबाद शहर में, और काफी खूबसूरत जगह है, है ना। मैं, मुझे एक बार जाने का मौका भी मिला है। यहाँ पर आपका बोटिंग करने का एक अलग ही आनंद, मोटर बोट होता है यहाँ पर, और उसका रात में जब आप इवनिंग के टाइम में जाएं पूरी लाइटिंग होती है, और उसके बीच में जब आप मोटर बोट चलाते हैं तो उसका एक अलग ही आनंद होता है यहाँ का। अगला है बटकल लेक। बटकल लेक की बात करें दोस्तों तो ये कहाँ पर है? यह है आपका हरियाणा में, ठीक है। कहाँ पर है यह? हरियाणा में, फरीदाबाद में, है ना, ठीक है। इसके बाद की बात करते हैं दोस्तों ब्रह्म सरोवर, ये कहां पर है दोस्तों? ये भी आपका हरियाणा में, कहां पर है? कुरुक्षेत्र में, है ना। इसके बाद दोस्तों क्या है? चंद्रताल। चंद्रताल जो है दोस्तों ये कहां पर है? हिमाचल प्रदेश में। और उसके बाद दोस्तों याद रखिएगा महाराणा प्रताप सागर लेक, ये कहां पर है दोस्तों? याद रखिएगा ये भी है हिमाचल प्रदेश में। डल लेक की बात करते हैं, डल लेक कहां पर है? ये आप, आपका कहां पर है? जम्मू कश्मीर में है। इस चीज को भी आपको याद रखना है, ठीक है। यहां तक सभी को समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है दोस्तों तो आप लोग सेशन को शेयर और लाइक भी करते रहिए। जितने भी बच्चे देख रहे हैं सभी बच्चे ज्यादा से ज्यादा सेशन को लाइक करें और शेयर करें, है ना। चलिए इसके बाद की बात करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट मुद्दे की तरफ चलते हैं, अगले लेक की तरफ चलते हैं। अगला लेक है दोस्तों कौन सा? अगारा लेक है। अगारा लेक ये कहां पर है? It is in Karnataka. Ulsoor lake ये कहां पर है दोस्तों? ये है आपका कर्नाटक में। कुट्टानाड लेक बहुत इंपॉर्टेंट, कुट्टानाड लेक ये कहां पर है? केरल में।
सस्तम कोड़ा, सस्तम कोटा, सस्तम कोटा लेक ये कहाँ पर है? केरला में। भोजताल ये कहाँ पर है दोस्तों? मध्य प्रदेश में। शिव सागर है ना, या शिवाजी सागर भी कहते हैं, महाराष्ट्र में। लोकटक मणिपुर में। उमयम लेक ये कहाँ पर है? मेघालय में। और तामदिल याद रखिएगा ये किधर है? It is in Mizoram. ये कहाँ पर है? मिजोरम में है। इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। यहां तक किसी को कोई समस्या, कोई परेशानी, कोई दुविधा है तो आप लोग बता दीजिए। और सेशन को सभी छात्र शेयर और लाइक भी करते रहें, ठीक है। और कोई भी दुविधा है, कोई भी परेशानी है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, ठीक। बाकी दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं और अगले लेक की तरफ चलते हैं। अगले की तरफ चलता है दोस्तों, तो अगला है हरिके, हरिके लेक ये कहाँ पर है दोस्तों? पंजाब में। कांजली बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा ये भी कहाँ पर है? पंजाब में। सांभर, ठीक है, तो याद रखिएगा दोस्तों सबसे ज्यादा सलाइन, सबसे ज्यादा खारे पानी वाला जो झील है वो कौन सा है दोस्तों? सांभर है, याद रखिएगा ये कहाँ पर है? राजस्थान में, ठीक है। सबसे ज्यादा खारे पानी वाला जो लेक है याद रखिएगा। सबसे बड़ा जो है राजबीर जी वो है वेम्बनाद लेक, वेम्बनाद झील जो है याद रखिएगा वो सबसे बड़ा है, है ना। क्लियर है, ठीक है, हाँ जी बताइए। आ, चलते हैं इसके आगे अगले मुद्दे की तरफ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा शोगमो, सोमगो लेक, है ना। सोमगो लेक कहां पर है भाई साहब? सोमगो लेक है सिक्किम में। चैम्बरम बक्कम बहुत इंपॉर्टेंट है ये, चैम्बरम बक्कम है ना, ये कहां पर है? तमिलनाडु में। Hussain Sagar, this is also very very important, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये कहां पर है? यह है तेलंगाना में। अगला है दोस्तों गोविंद बल्लभ पंत सागर, ये कहां पर है दोस्तों? This is in Uttar Pradesh. Bela Sagar, ये भी दोस्तों कहां पर है? उत्तर प्रदेश। भीमताल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, ये यहाँ पर भी काफ़ी खूबसूरत है, यहाँ पर भी जाने का मौका मिला है एक बार, है ना, याद रखिएगा ये कहाँ पर है? This is in Uttarakhand. ये कहाँ पर है? उत्तराखंड में स्थित है। इस चीज़ को आपको याद रखना है, ठीक। हाँ, सबसे लंबा और सबसे बड़ा वही है, है ना, राजवीर जी, है ना, दोनों ही याद रखिएगा कौन सा है? वेम्बनादी है, है ना, ठीक है। चलिए यहां तक किसी को कोई समस्या तो बताएंगे।
ठीक है, चलिए जब हम लोग बात करते हैं दोस्तों इसके आगे, अच्छा वुलर बताया तो वुलर यहाँ पे देखिए है ना, वुलर लेक तो है largest fresh water lake Jammu Kashmir में है ना, लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है सरस्वती जी, यहाँ पर लिखा भी है, है ना। चलिए, और किसी का कोई सवाल? कोलकाता में, अच्छा कोलकाता में देखिए लेक जो है ना वो है रविंद्र सरोवर लेक, है ना, वो एग्जाम में उतना ज़्यादा नहीं पूछा जाता है, बट आपको याद रखना है तो आप याद रख सकती हैं, रविंद्र सरोवर लेक है, ठीक है। अगला दोस्तों हम लोग बात करते हैं नाइबरिंग कंट्रीज ऑफ India, भारत के नाइबरिंग कंट्रीज है ना कौन कौन से और वो किस किस स्टेट को छूते हैं, है ना, इसकी हम लोग चर्चा करेंगे। ये भी आपका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्या है, मतलब यहां से भी आपका काफी ज्यादा सवाल बनता है, ठीक है। नाइबरिंग, भारत के नाइबरिंग कंट्री कौन कौन से हैं और वो किसको किसको टच करता है, इसे आप ध्यान से समझिएगा, ठीक है, ध्यान से इसे आप लोगों ने समझना है। और मुझे और मजा आ रहा है, चीजें समझ में आ रही है तो सेशन को शेयर और लाइक भी करते रहिएगा। चलिए नाइबरिंग कंट्रीज की बात करते हैं तो सबसे पहला है दोस्तों अफगानिस्तान। अफगानिस्तान की बात करते हैं तो इसके साथ सबसे छोटी सीमा है कितनी, 106 किलोमीटर की सीमा है इसके साथ। इसका कैपिटल काबुल। और दोस्तों ये किस रीजन को टच करता है तो याद रखिएगा लद्दाख में जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर वाला क्षेत्र है उसे दोस्तों टच करता है कौन, अफगानिस्तान। बांग्लादेश की बात करते हैं दोस्तों, इसके साथ सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, है ना, सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा है 4096 किलोमीटर की। इसका दोस्तों कैपिटल कहां पर है, ढाका है। और ये किस किस राज्य को बांग्लादेश टच करता है तो टोटल याद रखिएगा कितने स्टेट को, 5 स्टेट को टच करता है। और दोस्तों कौन कौन सा स्टेट है, वो वेस्ट बंगाल है, मेघालय है, मिजोरम है, त्रिपुरा है, असम है। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये, ये चीज जो है ना याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना। कई सवाल यहां से बनते हैं आपके, खास करके बांग्लादेश को टच करने वाले, चीन को टच करने वाले, भूटान को टच करने वाले, म्यांमार को टच करने वाले, नेपाल को टच करने वाले, ये राज्य ज्यादा आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसको आपने याद रखना ही रखना है। 106 है नजर जी।
भूटान की बात करता है दोस्तों तो थिम्पू इसका कैपिटल है, नगुलत्रुम यहाँ की क्या है करेंसी है, जबकि बांग्लादेश की करेंसी क्या है टका। भूटान को टच करने वाले जो दोस्तों राज्य हैं याद रखिएगा कितने राज्य हैं, चार राज्य भूटान को टच करते हैं। कौन कौन से? वेस्ट बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और कौन सा? असम, है ना, याद रखिएगा इस चीज को। अगला है दोस्तों चाइना। चाइना का दोस्तों बीजिंग कैपिटल है, करेंसी क्या है युआन, युआन या रेनमिम्बी भी कहते हैं, है ना। इसको दोस्तों टच करने वाले देखिए जो आपके राज्य और यूटी हैं वो कौन कौन से, एक तो है आपका लद्दाख, दूसरा आपका हिमाचल प्रदेश, तीसरा है उत्तराखंड, फिर है सिक्किम, फिर है अरुणाचल प्रदेश। यानी कि यूटी और राज्य को मिला दिया जाए तो एक दो तीन चार और कितने हो गए, पांच हो गए, है ना। इसके बाद की बात करते हैं दोस्तों, अगले मुद्दे की तरफ चलते हैं। अगला है दोस्तों म्यांमार, बहुत ही इंपॉर्टेंट, यहां पर यांगून नहीं बल्कि क्या है दोस्तों इसका म्यांमार का जो कैपिटल है वो है नेपीडा, है ना। क्या है? नेपीडा, यह है कैपिटल किसका? म्यांमार का। और इसकी करेंसी क्या है दोस्तों? क्यात। इसको टच करने वाले जो स्टेट हैं दोस्तों वो कितने हैं? चार हैं। नंबर, नंबर ऑफ स्टेट भी आपसे पूछ दिया जाता है कई बार, है ना। और नंबर ऑफ स्टेट याद रखिएगा आप किस किस स्टेट को टच करता है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम और किसे? मणिपुर को। अगला है दोस्तों नेपाल। नेपाल की बात करते हैं तो कैपिटल है काठमांडू, करेंसी है रुपया, है ना। और दोस्तों याद रखिएगा काठमांडू में ही सार्क का हेडक्वार्टर है, इस चीज को भी याद रखना है। इसे टच करने वाली जो स्टेट है, कितने स्टेट है दोस्तों? पांच। कौन कौन से? बिहार, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, सिक्किम और कौन सा है? वेस्ट बंगाल है, याद रखिएगा। इसके बाद बात करता है दोस्तों पाकिस्तान। पाकिस्तान का कैपिटल कहां पर? इस्लामाबाद। और इसे टच करने वाले राज्य दोस्तों, राज्य और यूटी अगर मिलाकर देखें तो जम्मू कश्मीर, लद्दाख, पंजाब, राजस्थान और क्या है दोस्तों? गुजरात। यानी कि टोटल कितने हो गए याद रखिएगा, टोटल पांच हो जाएंगे यूटी और स्टेट दोनों को अगर मिला दिया जाए तो। दो यूटी हैं और दोस्तों कितने हैं? तीन स्टेट हैं। इस चीज को भी आपको याद रखना है। बात करता है दोस्तों अगला हमारा श्रीलंका। श्रीलंका दोस्तों इसका कैपिटल है श्री जयवर्धनपुरे कोटे, इसका लेजिस्लेटिव कैपिटल है। जबकि कोलंबो ये कैसा है दोस्तों? इसका एग्जीक्यूटिव कैपिटल, एग्जीक्यूटिव कैपिटल है, है ना। दोस्तों याद रखिएगा इसे टच क्या करता है, इसे ये दोस्तों गल्फ ऑफ मन्नार को टच करता है। पाक स्टेट इस भारत और श्रीलंका के बीच में क्या बॉर्डर बनाता है। और दोस्तों याद रखिएगा भारत और श्रीलंका के बीच में क्या है दोस्तों? एडम्स ब्रिज भी है, एडम्स ब्रिज भी है, इस चीज को भी आपको याद रखना है। और मालदीव्स की बात करते हैं दोस्तों, ये भी भारत का पड़ोसी राज्य है जिसका कैपिटल क्या है? माले। और दोस्तों ये भारत के दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र में दोस्तों क्या करता है? बिलोंग करता है लक्षद्वीप के नीचे, है ना। यानी कि इस क्षेत्र में दोस्तों लक्षद्वीप जो है, लक्षद्वीप के जस्ट बाद क्या है दोस्तों? मालदीव है। और मालदीव के साथ भारत का कौन सा अभ्यास है? याद रखिएगा दैट इज एक्यूवेरिन। कौन सा अभ्यास है दोस्तों?
एक्यूवेरिन नामक अभ्यास है, इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। यहां तक किसी को भी कोई समस्या, किसी को भी कोई परेशानी, दुविधा है तो आप लोग पूछ सकते हैं। ये दोस्तों आज का हमारा ये मतलब आज हम लोग इतना ही देखने वाले हैं, बाकी हम लोग कल मिलेंगे फिर से Geography के लेक्चर के साथ, है ना। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं दोस्तों फिर से हम लोग कल की क्लास में। यहां तक किसी का कोई डाउट, कोई परेशानी, कोई दुविधा है तो आप लोग पूछ लीजिए, है ना। और सेशन को दोस्तों जिन्होंने लाइक नहीं किया है वो सेशन को लाइक कर दें, जिन्होंने शेयर नहीं किया है वो सेशन को शेयर कर दीजिए, है ना। बाकी जिन्होंने दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे। और दोस्तों ये कोड याद रखेंगे जी वाई एन वन जीरो, इस कोड को दोस्तों लगाकर आप टेन परसेंट तक का डिस्काउंट ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम लोग। बिल्कुल मैकमोहन लाइन India और चाइना के बीच में है, रेड क्लिफ लाइन जो है भारत और पाकिस्तान के बीच में है, डूरंड लाइन पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में है, याद रखिएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम लोग आ, अगली क्लास में। आज के लिए इतना ही, ठीक है। थैंक यू सो मच। आप लोग इसी तरह पढ़ते रहिए, हंसते रहिए, स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। Bye bye, take care and have a good day. और आज आपकी ऐप पर कोई भी स्पेशल क्लास नहीं है, हम लोग फिर से मिलेंगे रात में नौ बजे, है ना। चलिए तो मिलते हैं दोस्तों रात के नौ बजे, तब तक के लिए सभी को bye bye, take care and have a good day.